हेलो गाइस वेलकम बैक टो माई यूट्यूब चैनल बायो अडिक्टर दोस्तों आप सभी के लिए जो आपने सेकेंड राउंड में सिक्यूरिटी डिपोजिट करवाया था और जिनको कॉलेज यलोट नहीं हुई है उनके लिए रिफंड का नोटिस जो है अटल सब्स session आएगा आप वहार सकते हैं तो आपने और फॉर्म को करना है और यहांग को सभी को बता देता हूं जाएका कंडिण से और अपने यह सब्मिट करना हैençaंगा करना है वो भी मैं आप सभी को बताऊंगा सबसे पहले तो नेम ओफ दस्टूडेंट यहां पर आपने अपना नेम लिखना है जो भी आपका नेम है फादर स्में आपको लिखना है प्रोग्राम और कोर्स जिसके लिए आपने अपलाई किया था अब्लिकेशन नंबर चौक कि तरफ से जो आपको अप्लिकेशन नंबर मिला था वो आपने इसमें लिखना है नी ट्यूजी रोल नंबर आपका नीट यूजी 2021 का रोल नंबर क्या था मार्ग्स क्या थे आपके ने ट्यूजी 2021 में एंड देन उसके बाद आप सभी को यह और इंफर्मेशन भी इसमें भरनी होंगी यह आप यहां पर देख सकते हैं जो आप से कही गई है नीट 2021 के रोल नंबर तक हमने कर लिया था मार्क्स भी हो गया था उसके बाद अबिश्यक अमौन आपको कोई अलाउट होई यहां पर राउंड और अजली के राउंड में आपको अलाउट होई थी तो आपको जहाँ पे कुछ नहीं भरना है उसके बाद आपको next इससे आगे चलते जाना है यहाँ पर आप सभी देख सकते हो उसके बाद देख सकते हो आप round of counselling का हो गया है उसके बाद date of online counselling round where in the college was allocated जब आपको college allotted नहीं हुआ है तो वो लिखना है college allotted हुआ हो तो वो लिखना है amount of tuition fee deposited कितने आपने tuition fee जो है वो deposit कराई थी कितने आपने token amount जो deposit कराई थे उसके बाद आपको receipt number मिला होगा receipt number जो आपको मिला होगा वो आपने देनी है date डालनी है payment mode भरना है online किती या offline payment की थी other details कुछ हो तो वो डालनी है bank account number of candidate only जो आपका candidate है जिस candidate ने apply किया है उसका bank account का number डालना है IFSC code डालना है आपने उस account का name of branch लिखना है आपने उस account की यह सारी information सा जो है आपको इसमें fill कर लेनी है इन सारी information को fill करने के बाद जो आपके पास section आएगा next next आपको क्या करना है यह सारी information जब आप भर दोगे IFSC code तक name of branch तक उसके बाद आपको यहाँ पर mobile number डालना है email डालनी है any other information कुछ और है reason of claiming refund आप refund क्यों कर रहे हो क्योंकि आपको seat a lot नहीं हुई होगी इसलिए तो आप refund कर रहे हो अब यह जो सारा डाटा है MBBS and BDS course के दोलार अगर आपको seat a lot नहीं हुए तो आपको आपका amount refundable हो जाएगा prospectus के हिसाब से तो आप सभी के लिए यह थी information आप सभी के लिए जो refund का जो option है अब आप सभी के लिए दे दिया है जिन जिनको students का रह गया था और refund के आप भर सकते हो उसके बाद आपको end में यहाँ पर date लिखी होगी date लिखनी है signature of parents और guardian और signature of candidate candidate के signature आपको करने है यह सब करने के बाद आपको क्या करना है वो procedure में आप सभी को बता देखा हूँ जैसे आप यह procedure complete कर लेते हो इसके बाद आपने दो option करने है देखे मैंने अपनी ID से लॉग इन करके देखा था क्योंकि मेरे को college alert हो चुकी है तो मेरी ID लॉग इन हो नहीं रही है तो आपने क्या करना है अगर आपको कोई भी college alert नहीं हुआ है तो first of all, first option पे आपने अपनी ID open करके देख लेनी है अगर आपकी ID open करके कोई submit का option आ रहा है या कोई refund का option आ रहा है तो वहाँ पर इस document की photo आपने जो है वो send कर देनी है इस document को आपने fill कर लेना है आफलाइन इसको fill कर लेना आपने आराम से उसके बाद आपने इस document को submit करना है तो इस photo की इसकी document के आपने एक photo लेनी है और अगर आपकी ID खुल रही होगी ID पे ऐसा कोई option आएगा submit का तो आपने इसको submit कर देना है उसके बाद second चीज आपको क्या करनी है इसका पीडियेफ आपने शेयर कर देना है इसका पर इसका पीडियेफ बेज देना है email बनाके कि मैंने इस तरह से ये college भरी थी और अब मैं refund के लिए जो demand कर रहा हूँ तो आपने उसका PDF बनाके helpdex अमरू की email ID पर भेज देना है email ID मैं आपकी screen पर show करा दूँगा यहाँ पर email ID कौन सी है तो आपकी screen पर show हो रही होगी अभी email ID इस email ID पर आपको send कर देना है इसका PDF आया फिर इसकी picture आपने इस email ID पर send कर देनी है उसके बाद जो आपका refund initiate हो जाएगा तो अभी ऐसा कोई clear cut option वहाँ पर नहीं दिया है अटल उन्वरस्टी नेर चौक ने लेकिन last time हमने इसी तरह से refund आया था कुछ students का last time इसी तरह से refund आया था 5000 रुपे की जो security deposit थी 10,000 रुपे की जो security deposit थी वो वापस आ गई थी उन्होंने email पर send किया था तो आपने email पर send करना है और आप क्या कर सकते हो अगर आप अपनी ID login करने के बाद वहाँ पर भी आप submit कर सकते हो अगर वहाँ पर कोई option आया अगर वहाँ पर option नहीं आया तो आपने email ID पर जो है इसको submit कर देना है तो यह है आप सभी के लिए procedure इसके लावा अटली नेर्चो की तरफ से अगर कोई confirmation आता है कि कहां पर आपको सब्मिट करना है धंग से कोई confirmation आया तो आप सभी के साथ शेयर करूंगा इन दो जगह पर तो आपने जरूर से शेयर कर देना है आइडी पर शेयर ना हो तो email आइडी पर आपने जरूर से भेजना है email आइडी आपकी स्क्रीन पर शो हो रही होगी वीडियो पसंद आये तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe जरूर से कर दीजिएगा और अगर आपने का कोई भी doubt, query या question रह जाता है तो आप मेरे को Instagram पो follow कर सकते हो Instagram का link मैंने description में दिया है वहाँ पर जाकर मेरे को Instagram पर follow कर लेना आपका doubt और query मैं वहाँ पर clear कर दूँगा तब तक के लिए मैं आप सभी के दोस्तर भी आप सभी से लेता हूँ अलविदा मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत